नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोत और आज कि इस वीडियो में हम जानेंगे पाइवोट टेबल के बारे में पाइवोट टेबल MS Excel का एक बहुती बैतरीन फंक्शन है जिसका यूज हर एक कमपनी अपने डेटा को फिल्टर करने के लिए दो करती ही है पाइवोट टेबल अपने आप में एक बहुती बैतरीन फंक्शन है जो की हमारे डिफिकल्ट वर को बहुती इजी कर देता है अगर आप MS Excel सीखना चाहते हैं तो उसके अंदर पाइवोट टेबल जानना आपको बहुत ज़रूरी है बिना पाइवोट टेबल के आप MS Excel के अंदर डेटा को एनलाइज नहीं कर सकते तो इसकी complete वीडियो में आज जो आपको बताने वाला हूं तो बने रही है हमारे साथ अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजेगा सब्स्राइब कीजेगा और अपने सभी दोस्तों में शेर जरूर कीजेगा तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं आप देखेंगे हमने कुछ employees के यहां पर name लिये हुए हैं उनकी department से यहां पर select किये हुए हैं उनकी sales हमने यहां पर लिए हुई है sales 2020 की और 2021 की अब इसको हम किस तरीके से pivot table में convert क करेंगे उसके लिए आपको करना क्या है simply data को select करना है select करने के बद आपको जाना है यहांसे insert tab के अंदर अब यहांसे देखेंगे आपका insert tab जैसी आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने अप्शन आजाएगा आपकाοιπόν का data table range का है, यानि इसके अंदर हमारी data की table की range लेनी होती है, अगर आपका कोई और data है, तो आप उसकी range यहाँ पर select कर सकते हैं, by default यह उसे automatically select कर लेता है, इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे, आपके सामने दो options है, सबसे पहला option है आपका new worksheet, और दूसरा option है आपका exiting worksheet, यानि आप जो pivot table चाह रहे हैं, वो एक नई sheet पर चाह रहे हैं, या exiting इसी worksheet के उपर आप pivot table चाह रहे हैं, यहाँ पर अगर आपको इसी sheet पर यह data चाहिए, तो आपको exiting पर click करके, यहाँ पर आपको click करना होगा location पर, location पर click करना की बाद यहाँ से आपको उस जगह की range लेनी होगी, जहाँ पर आप इस table को represent करना चाह रहे हैं, तो फिलाल हम इसे एक नई worksheet पर लेंगे, हम फिलाल new worksheet पर click करेंगे और simply इसे ok कर देंगे, जैसे आप इसे ok करेंगे, आप देखेंगे आपके सामने कुछ इस तरीके का theme रेपरेजेंट होगा, जिसमें आप देखेंगे आपकी यहाँ पर फिल्स शो हो रहे हैं, तो यह तो data हमारे पास बहुत ही छोटा सा data हमने लिए है, आपको समझाने के लिए, companies के data होता है वह बहुत ही बड़ा होता है, बहुत ही large होता है, और उसमें से किसी data को find करना बहुत ही मुश्किल का काम होता है, तो वो काम हमारा यह पाइवर्ट टेबल बहुत असानी से कर देता है, अब यह आप इसका example देख लेंगे, तो यहाँ पर जैसे माल लीजे, मैंने आप से कहा कि furniture के अंदर total कितनी कितनी sales होई हैं, वो हमें यहाँ पर represent कर दे, अगर मैं इसको filter लगाता हूँ, analyze करता हूँ इसको, तो यहाँ पर वो data represent तो कर देगा, लेकिन हमारी यहाँ पर conditions इतनी सारी होती हैं, कि जिसके according हम data को filter नहीं कर पाते, इस वज़े से हम filter का यहाँ पर हर बार use नहीं कर सकते, जैसे माल लीजे, कि हम यह चाहते हैं कि electronic में कितने employee काम करते हैं, कितने persons काम करते हैं, उन्होंने कितनी-कितनी sales किये हैं, मुझे सिर्फ वही record देखना है, तो अगर आप उस record को यहाँ पर find करेंगे, तो उसे किस तरीके से बताएंगे, आपको यह भी बहुत मुश्किल लग रहा होगा, इसी तरीके से माल लीजे, particular person किस-किस department में काम करता है, उसने कितनी sales किये, आप मुझे वो बताइए, तो उसे भी निकालने के लिए आपको बहुत ज़्यादा परिशानी उठानी होगी, तो यह private table हमारे पास एक ऐसा option है, मुझे आप वो बताइए, तो इसके लिए हम चले जाते हैं वापस से private table के अंदर, और यहाँ पर अपने department को select करते हैं, और यहाँ पर select कर लेते हैं हम लोग sales 2020 को और 2021 को, अब आप यहाँ पर देखेंगे, electronic में जो हमारी total sale हुई है, 2020 की, वो sale हुई है, 62,279 रुपीज की, उसी तरीके से furniture की यहाँ पर आप देखेंगे, 2020 की sale दिखा रहा है, उसी तरीके से आप देखेंगे, 2021 की यहाँ पर sale represent कर रहा है, तो इस तरीके से आप अपने data को summarize कर सकत हैं, अब यहाँ से माल लीजे, अगर हमने 2020 का नहीं देखना, हमने 2021 का देखना है, तो यहाँ से हम 2020 का tick marks यहाँ से अठा देखेंगे, तो आप देखेंगे, आपकी 2021 का जो data था वो यहाँ पर represent हो गया, इसको मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाता हूँ, ताकि आपक इलेक्टोनिक का ही आपके सामने department show हो, और उसी का आपको total sale 2020 और 2021 की show हो, तो वो किस तरीके से आप कर सकते हैं, उसके लिए आप देखेंगे, आपके सामने filter का एक बटन है, इस filter पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर select all लटा दीजे, और यहाँ पर आपको जिस भी department का देखन इस department को select कर लीजे और यहाँ पर simply से okay कर दीजे, इसके बाद आप देखेंगे आपके सामने सिर्फ और सिर्फ इलेक्टोनिक department का ही data आपके सामने show up हो रहा है, साथ के साथ उसका grand total है, यहाँ पर आपको दिखा रहा है, अगर आप 2020 का देखना चाहते हैं, तो आप टिक मार करता है, तो यह किस तरीके से आप निकालेंगे, तो इसके बाद हम select करेंगे सबसे पहले department वाले option को, तो यहाँ पर आप देखेंगे, department में अभी हमारे सामने सिर्फ electronic आ रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर filter लगा रखा है, इसको हम यहाँ से clear कर देते हैं, filter को, तो आप आप देखेंगे, electronics के अंदर, जगदीप है, कमल है, मदन है, सावन है, यह हमारे electronic department के persons है, इसके बाद बात करें, अगर हम furniture की, तो यहाँ पर आप देखेंगे, furniture में हमारा अधित्या है, परवीन है, परदीप है, सुनील है, तो यह सब यह employees है, हमारे furniture के employees है, और इसके बा आप देखेंगे, हाँ पर आपका जगदीप की total sale यहां पर दिखा दी, उसने 17,490 रूपीज, ऐसे ही कमल की total sale दिखा दी, आपको 15,469 रूपीज, उसी तरीके से मदन की sale दिखा दी, 16,323 रूपीज, उसी तरीके से सावन की sale दिखा दी, 12,997 रूपीज, तो इस तरीके स आप हर एक employee का अपना data चेक कर सकते हैं, इसके अलावा अगर आप 2020 के लावा 2021 का देखना चाहते हैं, कि इस employee ने 2021 के अंदर कितनी कितनी sale की है, तो उस पर भी आप जैसे check marks करेंगे, टिक करेंगे, तो आप देखेंगे आपका ये data भी यहाँ पर analyze हो जाएगा, तो इस तरीके आप कई तरीकों से इसे देख सकते हैं, पाइवर टेबल कई तरीकों से आप इसे अपने हिसाब से analyze कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको करना क्या होगा, मैंने आपसे कहा कि कौन सा employee, कौन से department में काम करता है, अगर आपको ये देखना है, तो इसके लिए आपको करना है, simply name of person पर click करना है यानि name of person हमारा जो भी है name of employee जो भी है हम उस पर click करेंगे तो आप देखेंगे हमारी जो भी employees थे वो यहाँ पर represent हो चुके हैं इसके बाद आपको यह देखना है कि वह concept department में काम करता है तो आपको simply department को select कर लेना है जैसे आप department को select करेंगे तो आप देखेंगे आपका जो person है वो कौनसे department में काम करता है यहाँ पर आपकी उसके list यहाँ पर represent हो चुकी है इसके अलावा अगर आप sale देखना चाहते हैं 2020 की तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसी तरीके से आपका पूरा का पूरा डेटा यहाँ पर समराइज हो जाता है इसी तरीके से आप अपने डेटा को analyze कर सकते हैं तो यह बहुत ही बैदरीन function MS Excel का इसके बाद अगर मैं आपको बताओं अगर आप इसका printout लेना चाहते हैं तो simply आपको इस table की बजाए इस table का printout लीजे ताकि यह सामने वाले बंदे को यह देखते ही समझ में आ जाएगा कि यह data में आखिर funda क्या है किस तरीके से analyze किया गया है तो इसके बहुत सारे concepts हैं बहुत सारे तरीके हैं मैंने 2-3 तरीके आपको बता दिये हैं और भी जिस तरीके से आप इसे analyze करना चाहते हैं और भी जिस तरीके से आप इसे filter करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं माल लीजे मैं यहाँ पर filter का option और भी मैं आपको दिखा देता हूँ टेबल का तो इसी तरीके से हमारी पाइवर्ट टेबल यूज की जाती है कई मैथट से कई तरह से इसके बाद मैं आपको कुछ ऑप्शन और इसके बता देता हूँ जो बहुत ही इंपोर्टेंट है जो बहुत ही काम आने वाले फंक्शन से उसके लिए आपको जाना है तो मैं आपको और खेवर कर देता हूं उसके लिए क्या करना होगा आपको सिंप्ली अपने डेटा पर जाना है और यहां पर माल लीजे मैं एक कॉलम और एड कर देता हूं माल लीजे मैं यहां पर लिख दिया टोटल सेल लिखने के बाद मैंने इन दोनों सेल्स को यहाँ पर प्लेस कर दिया और प्लेस करने के बाद इसको नीचे की तरब ले जाकर के Ctrl D ड्रैग कर दिया और इसे बॉर्डर में वापस से मैंने बंद कर दिया आप यहाँ पर देखेंगे हमारे पास वही फिल्ड्स है जो हमारे पास पहले थी अब यह डेटा किस तरीके से रिफ्रेश होगा यह डेटा रिफ्रेश करने के लिए आपको इसी शीट पर वापस से आना है यहाँ पर आप देखेंगे हमने एक एड किया हुआ है अभी जो इतना डेटा रिकरेंट कर रहा है अभी यह डेटा हमारा or एकसर हमने इसमें अड कर दिया है तो इस डेटा को मैं किस तरीके से इस वाली Teble में एक करूंगा तो उसके लिए मैं आपको पहले इन से भी यहां से अठा देता हूँ और आप देखेंगे यहां पर हमारे पास जो options है जो fields है हमारे पास वो simply 4 fields है और पांच भी fields मुझे अगर add करनी है तो इसके लिए मुझे जाना होगा सेम analyze वाले option पर यहां देखेंगे आपके सामने analyze का change data source, यहाँ पर करने वाले है हम change data source, यहाँ चोड़ा ऐसे पहला option पर क्लिक करेंगे ओस याँ और हम यहाँ चाहिव पने data के ल Wähख तो यहाँ के इनदर और यहाँ पर जो आपका total amount था, जो total sale थी अभी हमारे सामने show up हो चुकी है, आप देखेंगे total sale यहाँ पर represent हो चुकी है, अगर यह represent ना हो तो आप यहाँ से refresh में जा करके उसे refresh कर सकते हैं, आपकी जो field है वो यहाँ पर represent हो जाएगी, तो इस तरीके से आप अपने total fields को यहाँ represent कर सकते हैं, अब एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, माल लीजिए कि हमने यहाँ पर table 1 के अंदर किसी data के अंदर को changes कर दी है, तो माल लीजिए यहाँ पर हमारे पास Aditya है, और Aditya को हमने क्या किया है, Aditya को हमने यहाँ पर governments का department बना, हमने इस data के अंदर थोड अप्षिन जो मैंने आपको पता है, refresh वाला, इस वाले पाइवर टेबल पर आपको click करके रखना होगा, और यहाँ पर जाना होगा, आपको analyze वाले option पर, analyze वाले option पर जाने के बाद यहाँ पर आपको select करना होगा, refresh वाला option, refresh वाले option पर जैसे आपके सामने refresh all का एक option शो हो जैसे आप इसे refresh करेंगे और वापस से अपना data देखेंगे तो आप देखेंगे आपका जो data था यहाँ पर update हो चुका है, यहाँ पर furniture की जगए garments represent हो चुका है, तो इस तरीके से आप अपनी data के अंदर changes करने के बाद refresh कर सकते हैं, उसके अंदर editing करने के बाद उसके अंदर ने कितने कितने sale की है, हमने वो तीनों चीज़ें यहाँ पर select कर रखी हैं, अब इसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक और option आपके सामने show up होगा, insert slicer का, यह बहुत ही काम का function है, इस पर जैसे हम click करेंगे, तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने एक slicer open हो जाएगा, अब इस slicer के अंदर आपको करना क्या है, आपको simply हमने ले लिया यहाँ department का slicer और इसको simply कर दिया, अब आप देखेंगे, आपके सामने यहाँ पर departments यहाँ पर show up हो चुके हैं, जैसे आप electronic पर click करेंगे, तो आपके सामने electronic की जितनी भी departments थी, वो आप के सामने यहाँ पर show up हो जाएंगी, अब मैं इसे एक तरीके से और आपको समझा देता हूँ, जैसे माल लिजे हमने यहाँ पर name of employee ले लिया, और यहाँ पर हमने ले लिया total sale, अब मैं यहाँ यह देखना चाहता हूँ, कि हमारी electronic के अंदर total sales कितनी हुई है, तो आप देख कितने बंदे काम कर रहे हैं, और उनकी कितनी कितनी sales है, और total grand total sale कितनी है, तो इस तरीके से आप slicer add कर सकते हैं, इस button का use कर सकते हैं, अगर आपको इस slicer clear करना है, तो यहाँ पर जैसे आप clear all पर click करेंगे, तो आपका slicer यहाँ पर clear हो जाएगा, आपके जितने भी employees थे, यहाँ पर show हो जाएगे, उनकी total sale यहाँ पर show up हो जाएगी, तो इस तरीके से भी आप अपने data को filter कर सकते हैं, आप इस slicer का use कर सकते हैं, अब इस slicer को हटाने के लिए आपको करना क्या होगा, simply यहाँ पर click करना होगा, click करने के बाद अपने keyboard से delete button दबा देना होगा, delete यहाँ पर आपको जाने की अंदर, home tap के अंदर यहाँ पर देखेंगे, आपके सामने एक option आटाएगा आपके पास clear all का, तो यहाँ पर clear पर click करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, सबसे पहला option है clear all का, इस पर जैसे आप click करेंगे, आप पा जो भी और Крас अटेबल ती चैनल को लाइक कमेंट शियर जरूर कीजएगा और सब्सक्राइब जरूर कीजएगा धन्यवाद